हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Renu Singhal आप सब लोगों का हमारे YouTube channel law wallet पे स्वागत करती हूँ। हम लोगों ने जब भी GSTR 3B late file की तो लेट फाइलिंग की लेट फीस तो हमने पे की, पर हमने उस पर इंटरेस्ट कभी पे नहीं किया। प्रोफेशनल जब भी अपने क्लाइंट को कहते कि 3B आप लेट फाइल कर रहे हैं, लेट फीस तो पे कर रहे हैं आप, पर इस पे इंटरेस्ट भी लेवेबल है, आपको इंटरेस्ट भी पे करना होगा। पर या तो क्लाइंट या खुद प्रोफेशनली उन्हें एडवाइस कर देते थे कि अभी इंटरेस्ट कैलकुलेशन के लिए मीन्स इंटरेस्ट कलेक्शन के लिए डिपार्टमेंट की तरफ से कोई मैकेनिज्म नहीं चल रहा है, तो आप उसे फॉर the timing skip कर सकते हैं। या क्लाइंट ही प्रोफेशनल को फोर्स करता था कि अभी वहां से कोई भी ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जिसके थ्रू वो फोर्सफुली इंटरेस्ट कलेक्ट करें, तो और मोर ओवर कंपाउंडिंग नहीं है इंटरेस्ट पे, मीन्स इंटरेस्ट होना इंटरेस्ट नहीं है, तो जब नोटिस आएगा या डिपार्टमेंट से कॉल आएगा तब हम ये इंटरेस्ट पे कर देंगे। पर ऐसे मीन्स क्लाइंट इस चीज को डिनाई नहीं कर रहा था कि उसे इंटरेस्ट पे करना है, मीन्स जब सर पे पड़ेगी तब दे देंगे। पर क्वेश्चन स्टार्टिंग से ही था जब से एक्ट आया था कि इंटरेस्ट किस पे पे करें, Gross पे पे करें या नेट पे पे करें। क्यों? क्योंकि section 50 की लैंग्वेज जो थी वो क्लियर कट थी, उससे मीनिंग ये निकल कर आता था कि आपको इंटरेस्ट Gross पर पे करना है। पर ये क्लाइंट्स को बहुत हार्डशिप लग रही थी। फॉर एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ पर बड़ी फिगर लेके, सपोज मेरी 1 करोड़ की टैक्स लायबिलिटी थी, पर 95 लाख रुपीस का मेरा आईटीसी पड़ा था। किसी भी रीजन से, लाइक मेरे पास फाइनेंशियल क्राइसिस थे या कोई भी XYZ reason था जिसकी वजह से मैं 3B late file की मैंने, तो अब क्या डिपार्टमेंट को मुझसे 1 करोड़ पे इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेना चाहिए या 5 लाख पर लेना चाहिए? तो इसी के लिए आजकल बहुत जबरदस्त इश्यूज चल रहे हैं। अभी 10 फ़ेब को एक इंटर डिपार्टमेंट लेटर इशू हुआ है जिसमें उन्होंने इस पे इंटरेस्ट रिकवरी की स्कीम ड्राफ्ट की है। तो हम उसी पहले डिपार्टमेंट में जो इंटर डिपार्टमेंट लेटर इशू हुआ है उसको डिस्कस करते हैं। फिर आज जो सुबह से ही GST portal के ट्विटर पे नंबर ऑफ ट्वीट्स चल रहे हैं, उससे क्या रिजल्ट निकल कर आता है वो देखते हैं कि इंटरेस्ट क्या उन ट्वीट्स के बेसिस पे या उस लेटर के बेसिस पे हमारा Gross एप्लीकेबल होगा या नेट टैक्स लायबिलिटी पे एप्लीकेबल होगा। तो चलिए देखते हैं उस लेटर में क्या दिया है। उस लेटर पे मूव करने से पहले फ्रेंड्स, मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए और हमारे YouTube channel law wallet को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन इसी तरह से बना रहे और हम आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके सामने लाते रहे और उसके रिप्लाई भी कैसे देने हैं इसके लिए भी अपनी तरफ से सजेस्टिव एक्शन आपको देते रहे। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा लेटर है।
फ्रेंड्स, ये लेटर आया था 10 Feb 2020 को, जो कि प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर को दिया गया था। इसमें बताया गया था कि जो डिले फाइलर है 3B, means जिन्होंने 3B की रिटर्न लेट फाइल की है और उन्होंने इस पे इंटरेस्ट पे नहीं किया है। लेट फीस तो सबने पे किया पर उस पे इंटरेस्ट किसी ने पे नहीं किया है, तो Section 50 सबसेक्शन 1 के अकॉर्डिंगली उस पे इंटरेस्ट को अब कलेक्ट करने का मैकेनिज्म आप स्टार्ट कर दीजिए। Section 50 सबसेक्शन 1 कहता है कि जो इंटरेस्ट है वो Gross की फिगर पे लेवेबल है। मीन्स अगर मेरी 100 रुपए की टैक्स लायबिलिटी है और 95 मेरे पास आईटीसी में है, तो हमें 5 रुपीज पे टैक्स नहीं पे, इंटरेस्ट नहीं पे करना, हमें 100 रुपीज पे इंटरेस्ट पे करना है। Section 75 सबसेक्शन 12 क्या कहता है कि अगर सबसे पहले नॉटविथस्टैंडिंग सेक्शन 73 एंड 74 को ओवररूल कर दिया है, उसमें बताया गया है कि अगर किसी पर्सन ने टैक्स नहीं पे किया या पार्ट पे किया, फुल पे नहीं किया, या उस टैक्स के ऊपर जो इंटरेस्ट लेवेबल था वो पे नहीं किया, तो उस पर section 79 की प्रोसीडिंग स्टार्ट की जा सकती है और उसके प्रोविजन लगाए जा सकते हैं। और section 79 है रिकवरी, रिकवरी से डील करता है और इसके प्रोविजन थोड़े से हार्ड है, जैसे कि अगर आप वो इंटरेस्ट पे नहीं करते हैं तो आपका बैंक अकाउंट फ्रीज किया जा सकता है, आपके डेटर्स को इंस्ट्रक्शन दी जा सकती है कि आपके डेटर्स आपको पे ना करके डिपार्टमेंट को पे करे। तो वही चीज यहाँ पे लिखी है, for the above provision it can be seen that law has cast liability on the taxpayer to assess and pay the interest on delay payment of tax. Further, interest payable on such delay payment of tax can be recovered under the provision of section 79 read with section 75 subsection 12. इन दोनों को कंबाइंड रीडिंग के साथ आपसे वो इस तरह से इंटरेस्ट आपकी Gross लायबिलिटी पे कलेक्ट कर सकते हैं। Further, principal additional director general system ने 1 Feb को एक ऐसे GST वाइज लिस्ट निकाले रजिस्टर्ड पर्सन की जिन्होंने 3B late file की है और जिसपे उन्होंने इंटरेस्ट पे नहीं किया है। तो उनके अकॉर्डिंगली ये अमाउंट रफली 46,000 करोड़ आता है, मीन्स 45,996 करोड़ रुपीस है, जिसके लिए वो एक कलेक्ट करने के लिए सारा मैकेनिज्म स्टार्ट कर रहे हैं और लोगों के पास नोटिस आना स्टार्ट हो गया है। इस पैराग्राफ में उन्होंने फिर से क्लियर कर दिया है कि जो इंटरेस्ट लेवी है वो Gross पर होगा, नेट पर नहीं होगा। Whether interest has to be paid on gross liability or net liability. In this regard, provision of section 50 are very clear that interest liability is required to be paid on tax liability that is paid belatedly either through cash or through utilization of ITC. In other words, interest is required to be paid on the total amount of tax liability. इससे रिलेटेड आज आफ्टरनून से ही नंबर ऑफ ट्वीट्स आने स्टार्ट हो गए हैं। अब एक बार मैं आपको उन ट्वीट्स पे लेके चलती हूँ।
चार ट्वीट्स आए हैं इससे रिलेटेड। जैसे फर्स्ट आया है, there are some discussion in social media, means जब से ये लेटर आया है, ये डॉक्यूमेंट आया है, तब से सोशल मीडिया में GST interest on GST payment पे बात हो रही है कि रफली 46,000 करोड़ रुपए की एज अ इंटरेस्ट कलेक्शन होनी है और ये इंटरेस्ट कैलकुलेशन के लिए क्लैरिफाई किया गया है। सेकेंड ट्वीट है, the GST law as of now permit interest calculation on delayed GST payment on the basis of gross tax liability. वही क्लियर करा है कि Section 50 के अकॉर्डिंगली आपको Gross टैक्स लायबिलिटी पे ही पे करना है। ये वाली पोजीशन अपहेल्ड की हुई है तेलंगाना हाई कोर्ट ने। आपको पता है, ठीक है, कि जिस हाई कोर्ट का, जिस स्टेट की हाई कोर्ट का डिसीजन होता है वो उसी हाई कोर्ट पे एप्लीकेबल होता है, पर हम उसका रेफरेंस ले सकते हैं अनटिल एंड अनलेस किसी और हाई कोर्ट ने उसके अगेंस्ट कोई डिसीजन नहीं आ गया हो या सुप्रीम कोर्ट का कोई डिसीजन ना आया हो। अब थर्ड ट्वीट आया है इससे रिलेटेड। थर्ड ट्वीट पे उन्होंने बताया, in spite of this position of law and Telangana High Court order, the central government and several state government on recommendation of GST Council amended their respective CGST SGST Act to charge interest on delayed GST payment on the basis of next liability. Friends, आपको याद होगा 2019 के अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू Section 50 में अमेंडमेंट्स आए थे, जिसके अंदर उन्होंने इंटरेस्ट लायबिलिटी Gross के प्लेस पे नेट पे कन्वर्ट कर दी थी, पर वो सेक्शन अभी तक नोटिफाई नहीं हुआ है। तो वही चीज वो बता रहे हैं कि ये प्रोसेस में है। Then fourth notice sorry Twitter आया है, उसमें लिखा है such amendment will be made prospectively. इसका मतलब गवर्नमेंट की बिल्कुल भी इंटेंशन नहीं है कि वो 46,000 करोड़ रुपीस को फॉरगो कर दें। उन्होंने कहा है कि ये अमेंडमेंट कब होगी, प्रोस्पेक्टिवली होगी, मीन्स आपको पुराने इंटरेस्ट की लायबिलिटी तो पे करनी ही होगी। The state of Telangana and West Bengal are in the process of amending their state GST Act. ठीक है, ये दोनों ट्राई कर रहे हैं अपने अमेंड करने की। After processing of amendment is complete, जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, the change provision can be put in operation for the entire country. तो ये पूरी एंटायर कंट्री में एप्लीकेबल हो सकेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर हम नटशेल में देखें तो डिपार्टमेंट एंड गवर्नमेंट दोनों की ही यही इंटेंशन है कि जो जीएसटी लायबिलिटी है आपकी, उस पर इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए उसे Gross कंसीडर किया जाए, मींस Gross जीएसटी लायबिलिटी पे इंटरेस्ट कंप्यूट होगा। उनकी कोई इंटेंशन नहीं है 4000 करोड़ रुपीस की इंटरेस्ट की लायबिलिटी को वो फॉरगो करें। तो जो हमारी अमेंडमेंट आई है उसको वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से नहीं लाने की इंटेंशन है, उसको फ्यूचर डेट से ही, मीन जिस डेट अमेंडमेंट होगी उस डेट से ही इसको एप्लीकेबल करेंगे।
तो इससे रिलेटेड अगर आपके कोई डाउट्स हैं आप हमसे पूछ सकते हैं। माना ये इनजस्टिस लग रहा है कि सपोज मेरे 1000 करोड़ रुपए की लायबिलिटी है और 95,000 करोड़ मेरे पास आईटीसी में पड़े हैं, तब भी मेरे 95 लाख मेरे आईटीसी में पड़े हैं, तब भी मुझे 1 करोड़ पे इंटरेस्ट पे करना होगा। बेसिकली तेलंगाना हाई कोर्ट ने यही कहा था section 49 को रेफर करते हुए कि जो मेरे 95 लाख रुपीस का आईटीसी है वो मेरे आईटीसी लेजर में कब आएगा, जब मैं 3B file करूंगी। अगर जब तक मैंने 3B file नहीं की तो वो एयर में है, क्लाउड में है। तो फ्रेंड्स इस इशू से रिलेटेड हमारे पास एक्सपर्ट्स की टीम बैठी हुई है, लॉयर्स एंड सीए ने मिलके इसके कुछ सॉल्यूशन निकाले हैं, जिसमें अगर आपका पहला सॉल्यूशन कि अगर आपकी इंटरेस्ट Net GST लायबिलिटी पर आती है तो आप उसे इमीडिएटली पे कीजिए, चाहे कितना भी वो अमाउंट हो, इरिस्पेक्टिव ऑफ इट्स अमाउंट। पर अगर आपकी Gross लायबिलिटी पे इंटरेस्ट कैलकुलेशन हो रही है और वो काफी ज्यादा अमाउंट इन्वॉल्व है, काफी मटेरियल अमाउंट इन्वॉल्व है, तो आप हमारी पेड हेल्प ले सकते हैं, पेड असिस्टेंस ले सकते हैं। इसके लिए हमारे पास नंबर ऑफ वैलिड रीजंस है जिसके बेसिस पे हम कोशिश कर सकते हैं कि आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी Gross पे ना हो के इंटरेस्ट पर हो। तो friends that's all for today. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल यूट्यूब law wallet को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, that's all for today.